Hello everyone, welcome to Princy Education channel. Guys, I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। सो, यहाँ पर हम आज आपके लिए लेके आए हैं क्लास टेंथ RS Aggarwal की बुक से trigonometry identity exercise 13B का क्वेश्चन नंबर 11 एंड 12। इससे पहले के अदर क्वेश्चंस I hope आप सॉल्व कर चुके होंगे। अगर नहीं किए हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा Trigonometric Identities Class10, उसमें आपके एक्सरसाइज ए और एक्सरसाइज बी दोनों के Solution अवेलेबल है एंड या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने आपको लिंक प्रोवाइड किया है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। सो गाइज यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इस एक्सरसाइज के क्वेश्चन एग्जाम पर्पज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सभी क्वेश्चंस बोर्ड एग्जाम में बहुत बार आए हुए हैं। सो, इन क्वेश्चंस को आप अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा। मैंने आपको चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो Trigonometry, पूरी Trigonometry के पार्ट वन पार्ट टू अलग से आपको सभी क्वेश्चंस बताए हुए हैं कि कौन कौन से आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टेन क्वेश्चंस लास्ट ईयर में जो मैक्सिमम टाइम्स आए हैं या फिर आपके बोर्ड एग्जाम के लिए सीबीएसई बोर्ड ने भी अपडेट्स किए हैं कुछ सैम्पल पेपर्स, वहाँ से भी मैंने आपको क्वेश्चन पेपर बताए हैं। सो वो सभी Solutions आप देख लीजिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नाउ क्वेश्चन नंबर 11 सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 आपको दिया हुआ है, if cos theta minus sin theta equals to root 2 sin theta, then prove that cos theta plus sin theta equals to root 2 cos theta. Guys, ये क्वेश्चन भी आपका सीबीएसई बोर्ड 2015 में एग्जाम में आ चुका है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आइए देख लेते हैं कैसे हम इसको सॉल्व करेंगे। आप थोड़ा सोच रहे होंगे कि cos theta minus sin theta, अब हम इसको कैसे चेंज कर सकते हैं, cos theta plus sin theta कैसे सॉल्व करेंगे। थोड़ा सा आप सोचिए कैसे सॉल्व कर सकते हैं। नहीं, आइए सॉल्व कर लेते हैं, इसको देख लेते हैं। आपको गिवन है cos theta minus sin theta equals to root two sin theta. Step by step चलेंगे हम लोग। हमें ये गिवन है, हमें वो लेके आना है इससे, ठीक है। हमें left side, left hand side, right hand side की नहीं, हमें ये दिया हुआ है एंड हमें ये लाना है कि ये इसके इक्वल है, ये दोनों है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले दोनों साइड का, इन दोनों साइड का स्क्वायर कर लेते हैं। Squaring both side, that means cos theta minus sine theta इसका square equals to root two sine theta इसका भी square. Okay, now cos theta minus sine theta, अगर cos theta को a and sin theta को b माने तो a minus B का होल स्क्वायर का आपका फॉर्मूला बन जाता है। एंड आप अच्छे से जानते हैं कि a minus B का होल स्क्वायर किसके इक्वल होता है, a square plus b square minus two a b. Clear, यही होता है। Now a minus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई कर दीजिए।
Cos square theta plus sine square theta minus two A B मतलब two cos theta into sine theta. Clear? Now root two का स्क्वायर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा एंड साइन थीटा का स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। क्लियर? अब आपके ये जो स्क्वायर वाली फॉर्म है इनको आप एक साइड ले जाइए and cos theta sine theta वाली टर्म एक साइड ले जाइए। दैट मीन्स ये स्क्वायर वाली टर्म हम लेफ्ट साइड ले आएंगे एंड इसको राइट साइड ले जाते हैं। Cos square theta plus sine square theta minus two sine square theta. यहाँ पे माइनस में है तो राइट साइड में जाकर प्लस में हो जाएगा two cos theta into sine theta. Clear? Now यहाँ पे प्लस साइन स्क्वायर थीटा है एंड यहाँ पर minus two sine square theta है तो माइनस हो जाएंगे। सो वैल्यू क्या आएगी, कॉस स्क्वायर थीटा। वैल्यू कौन सी बड़ी है, माइनस साइन वाली, इसलिए माइनस का साइन आएगा and two sine square theta में से वन साइन स्क्वायर थीटा जाएगा तो वन साइन स्क्वायर थीटा बचेगा। That means minus sine square theta, sign minus का आएगा क्योंकि ये वैल्यू हमारी ग्रेटर है, equals to two cos theta into sine theta. अब आपका cos square theta minus sine square theta बन जाता है। गाइज अगर आप कॉस थीटा को ए एंड साइन थीटा को बी मान लें तो A square minus B square, ये आइडेंटिटी आपको मालूम है किसके इक्वल होती है, A minus B into A plus B. तो वैल्यू पुट कर दें, आइए कर देते हैं। Cos theta minus sine theta into cos theta plus sine theta equals to two cos theta into sine theta. Clear? अब आपको cos theta minus sine theta की वैल्यू क्या दी हुई है, root two sine theta. So आइए पुट कर देते हैं, root two into sine theta into cos theta plus sine theta equals to two cos theta into sine theta. Now आप देख रहे हैं आपको cos theta plus sine theta की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। दैट मीन्स हमें सिर्फ इसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है। ये हम क्या ले जाएंगे, इधर राइट साइड में ले जाएंगे, तो ये मल्टीप्लाई में है यहाँ पर, तो राइट साइड में किस में जाएगा, डिवाइड में जाएगा। ठीक है, सो वैल्यू हो जाएगी cos theta plus sine theta equals to two cos theta into sine theta upon root two sine theta. Clear है, इतना समझ आ रहा है? नाउ हम टू को क्या लिख सकते हैं, root two into root two लिख सकते हैं। आइए यहाँ पर देख लेते हैं, cos theta plus sine theta equals to, हम टू को क्या लिख सकते हैं, root two into root two लिख सकते हैं। लिख लीजिए, हमने लिख लिया, into sine theta into cos theta, ये आप एज इट इज लिखेंगे, ठीक है, यही आपका है। एंड अपॉन में आपको दिया है root two into sine theta, यही आया हुआ है आपका। क्या कुछ कैंसिल आउट हो सकता है? यस, रूट टू से रूट टू कैंसिल हो जाएगा, साइन थीटा से साइन थीटा कैंसिल हो जाएगा। It means cos theta plus sine theta किसके इक्वल आ गया आपका, root two into cos theta. And यही तो हमें प्रूफ करना था, दैट मीन्स ये तो हमारा प्रूफ हो गया। सो ये cos theta plus sine theta equals to root two cos theta आ गया, है ना, बहुत इजी। आपने सोचा था कैसे सॉल्व करेंगे, सो गाइज कितना इजी है, सिर्फ हमने इस ये जो आपको दिया हुआ है इसमें स्क्वायरिंग, दोनों साइड की स्क्वायरिंग वाली टर्म लगाई, स्क्वायर ओपन किया एंड देन इसको हमने सॉल्व कर लिया। यहाँ पर हमने a square minus b square वाली आइडेंटिटी लगाई, देन हमें cos theta minus sine theta की वैल्यू पता थी तो cos theta plus sine theta की वैल्यू हमने कैलकुलेट कर ली। So simple. Now same इसी तरीके से क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी सॉल्व होगा। सो आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कैसे सॉल्व करेंगे। Question number twelve, if sec theta minus tan theta equals to root two into tan theta, then prove that sec theta plus tan theta equals to root two sec theta. अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे? अब तो गाइस बहुत इजी है, सिर्फ ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी को चेंज हो जाएगी। देन आप देख लीजिए इसको सॉल्व करने के कौन से स्टेप्स हैं, कैसे सॉल्व करना है। ओके, नाउ आपको दिया हुआ है sec theta minus tan theta equals to root two into tan theta. Clear? Now again squaring both side, ठीक है, स्क्वायरिंग स्क्वायर करेंगे दोनों साइड्स का, sec theta minus tan theta इसका whole square equals to root two tan theta इसका होल स्क्वायर। क्लियर? ये समझ आ गया हम आपको कि कैसे सॉल्व करना है। नाउ सेक थीटा को अगर हम ए एंड टेन थीटा को हम बी मान ले तो ए माइनस बी का फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। ए माइनस बी का फॉर्मूला आप अच्छे से जानते हैं, ए माइनस बी का whole square a square plus b square minus two a b होता है। You know very well. Now apply कर दीजिए, sec square theta plus tan square theta minus two sec theta into tan theta. Clear? Equals to root two का स्क्वायर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, टेन थीटा का स्क्वायर क्या हो जाएगा, टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। नाउ हम लोग क्या करेंगे, स्क्वायर वाली फॉर्म को लेफ्ट साइड एंड जो आपके अदर टर्म्स है उनको राइट साइड ले जाएंगे। That means sec square theta plus tan square theta and ये जो आपका टू टेन स्क्वायर थीटा है ये लेफ्ट साइड में जब आएगा साइन चेंज हो जाएगा minus two tan square theta equals to, ये जो आपका स्क्वायरिंग वाली टर्म नहीं है यहाँ पे माइनस में है तो राइट साइड में जाएंगे प्लस में हो जाएगी two sec theta into tan theta. Clear? Now आप देख रहे हैं यहाँ पे प्लस टेन स्क्वायर थीटा है, यहाँ पे माइनस टेन स्क्वायर थीटा है। दैट मीन्स ये क्या होंगे, सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। टू टेन स्क्वायर थीटा में से जब one tan square theta minus करेंगे तो क्या बचेगा, tan square theta and sign किसका आएगा, बड़ी वैल्यू का, that means minus. So sec square theta minus tan square theta आ जाएगा जब हम इन दोनों को माइनस करेंगे, equals to two sec theta into tan theta, right. अब आप देख रहे हैं यहाँ पर क्या दिया हुआ है आपको, sec square theta minus tan square theta. Now अगर हम सेक थीटा को ए एंड टेन थीटा को बी मान ले तो a square minus b square का फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं आप? यस कर सकते हैं। क्या होता है a square minus b square का formula, a minus b into a plus b, यही होता है। सो वैल्यू पुट कर दें, आइए कर देते हैं। Sec theta plus tan theta into sec theta minus tan theta. Okay, so हमने sec square theta minus tan square theta को a minus b into a plus b के फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया, equals to two sec theta into tan theta. Now sec theta minus tan theta tan theta की तो आपको वैल्यू दी हुई है and sec theta plus tan theta की वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी है, यही तो कैलकुलेट करना है हमें। So sec theta plus tan theta हम लोग इसको एज इट इज रखेंगे, इसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, इसकी वैल्यू हमें दी है root two tan theta equals to two sec theta into tan theta. Okay, क्योंकि आपको इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो ये जो मल्टीपल में जो भी वैल्यू है इसे हम राइट साइड में ले जाएंगे एंड यहाँ पे मल्टीपल में है तो राइट साइड में फिर किस में चली जाएगी, डिवाइड में चली जाएगी। ठीक है, so sec theta plus tan theta किसके इक्वल आ जाएगा, sec theta plus tan theta equal आ जाएगा आपका two sec theta into tan theta upon root two tan theta. Now आगे सॉल्व करेंगे, आपको क्या लाना है, sec theta plus tan theta root two sec theta के इक्वल आना है। दैट मीन्स हमें इसको सॉल्व करना होगा। ठीक है, सो सॉल्व कर लेते हैं। Sec theta plus tan theta equals to, आप टू को root two into root two लिख सकते हैं, root two into root two equals to two ही होता है। That means root two into root two into sec theta into tan theta.
ठीक है, upon root two into tan theta, ये दिया हुआ है आपको, ठीक है। अभी सिर्फ हमने फॉर्म में लिखा हुआ है। नाउ रूट टू से root two cancel, tan theta से tan theta cancel, so value क्या आ गई आपकी, sec theta plus tan theta equal आ जाता है हमारा root two sec theta. And guys यही तो हमें प्रूफ करना था, प्रूफ हो गया sec theta plus tan theta equals to root two sec theta. That means ये आपस में इक्वल होगा, अगर ये इक्वल है then sec theta plus tan theta root two sec theta के इक्वल होगा। क्लियर है आपको, समझ आ गया? सेम बेसिक स्टेप फॉलो किए, स्क्वायर किया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर अप्लाई किया, देन यहाँ पर A square minus B square का फॉर्मूला अप्लाई किया एंड हमने इसको सॉल्व कर लिया। बहुत इजी है एंड एग्जाम में आता है, आ चुका है कई बार, तो आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आई होप आपको अच्छे से समझ आया होगा। सो गाइज अगर आप अदर क्वेश्चंस भी देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी देख लीजिएगा। इसी तरीके की अगर आप सभी क्वेश्चंस चाहते हैं तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें, इसमें मुझे समझ आ गया है। Okay, bye bye friends, take care.